So hello everyone and welcome back to our YouTube channel. So friends, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जो snapchat होता है उसके account को हम लोग परमानेंटली delete कैसे कर सकते हैं। जैसे आप में से बहुत होंगे जो snapchat चलाते ही होंगे और कभी कभार ऐसा होता है फ्रेंड्स कि किसी न किसी रीजंस की वजह से हम लोग को अपने snapchat account को या फिर किसी भी account को उसको हम लोग को delete करना पड़ जाता है। सो आज की इस वीडियो में हम लोग यही जानेंगे कि हम लोग अपने snapchat के account को परमानेंटली delete कैसे कर सकते हैं और आप लोग को मैं सारे स्टेप्स को बताऊँगा। और जानते हैं आप लोग कि जैसे कभी कभी होता है नए नए अपडेट्स आते रहते हैं जिसकी वजह से उसके जो account का delete का जो ऑप्शन होता है उसको snapchat की तरफ से छिपा दिया जाता है ताकि ज़्यादातर लोग उसको delete ना कर पाएँ। तो ज़्यादातर लोग उसको delete नहीं कर पाते हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं। सो आज इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आप लोग को यही नए अपडेट के बारे में बताने वाला हूं कि आखिर कहां पे है वो snapchat को delete करने का account, वो स्टेप्स कहां पे हैं। सो वीडियो में कंप्लीट बने रहिएगा और आप एक भी स्टेप को मिस मत करिएगा। सो अगर वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया हो तो वीडियो को आप तुरंत लाइक कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो आप सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। सो आइए चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, अपने snapchat account को परमानेंटली delete करने के लिए आपको बस छोटे छोटे दो तीन स्टेप्स को फॉलो करते हुए चलना है। फटाक से हम लोग देखते हैं इसको हम लोग कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, कैसे इसको परमानेंटली delete कर सकते हैं। So first of all friends, आप लोग को अपने snapchat एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। उसके बाद देखिए जैसा कि आपका snapchat एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा, उसके बाद आप लोग को अपने प्रोफाइल पर चले आना है। सो फ्रेंड्स, जैसे ही आप अपने प्रोफाइल पर चले आएंगे तो देख सकते हैं आप लोग कुछ इस तरीके के ऑप्शन आपके फ़ोन स्क्रीन में आ जाएंगे। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे सेटिंग पे चले आना है। सो जैसे कि आपका इस तरीके का प्रोफाइल आ गया है, प्रोफाइल पे आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सेटिंग का ऑप्शन है। तो सेटिंग पे आने के बाद फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं कि आपके फ़ोन स्क्रीन में कुछ ऐसे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो यहीं से आप कंफ्यूज हो जाते होंगे कि अब कहाँ से उसको हम खोजेंगे, कैसे उसको delete करेंगे। तो उसके बाद यहाँ पे आप उसको और नीचे आइए और यहाँ पे आप देख सकते हैं I need help का ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। तो आपको बस इसी पे क्लिक कर देना है। तो आप जब इस पर क्लिक कर देंगे तो आप लोग देख सकते हैं कि आपके फ़ोन स्क्रीन में कुछ इतने ढेर सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। उसके बाद आप लोग को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे देखना है माई account एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन दिया हुआ है, तो बस आपको इसी पे क्लिक कर देना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद नीचे आप लोग देख सकते हैं delete my account का ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पे आपको बस सिंपली delete my account पे क्लिक कर देना है। अब ये स्टेप फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप बिल्कुल भी इसको स्किप मत करिएगा वरना आप अपने account को delete नहीं कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे उसकी सारी टर्म्स एंड कंडीशंस आ चुकी हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर आपका account delete हो गया, उसके बाद अगर आप 30 दिन के अंदर अंदर, जैसे आज का डेट है, आज के डेट में आपने अपने account को delete किया, तो उसके अगर 30 दिन के बाद तक में अगर आपने अपने account को दोबारा आईडी पासवर्ड डाल कर लॉगिन कर लिया तो आपका जो account delete होने वाला है वो कैंसिल हो जाएगा, रिक्वेस्ट कैंसिल हो जाएगी। उसके बाद आपका account delete नहीं होगा। अगर आपको अपने account को परमानेंटली delete करना है तो आज जैसे उसको उसके लिए आपने अप्लाई कर दिया तो आपको अगले 30 दिन तक अपने account को लॉगिन नहीं करना है, तभी आपका account delete होगा। अब उसके बाद देखते हैं फ्रेंड्स कि हम लोग को क्या प्रोसेसेस करनी है उसके आगे। तो आप लोग देख सकते हैं कुछ ऐसे ऑप्शंस यहाँ पे रहेंगे, सारे सारे यहाँ पे फॉर्मेलिटीज़ हैं सब, आप लोग चाहें तो पढ़ सकते हैं। उसके बाद अगर आपको अब आगे बढ़ना है तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं account पोर्टल का ऑप्शन दिया हुआ है, तो आपको बस इसी account पोर्टल पे क्लिक कर देना है। उसके बाद देख सकते हैं आपका account आ जाएगा यहाँ पे और आपका User name आ जाएगा, नीचे पासवर्ड रहेगा, पासवर्ड डालना है आपको, पासवर्ड डाल के आपको कंटिन्यू कर देना है। तो आइए हम लोग तुरंत इसके पासवर्ड को डाल लेते हैं, पासवर्ड डाल के हम लोग कंटिन्यू करते हैं, तो उसके बाद का आपको दिखाते हैं हम।
सो फ्रेंड्स, हम लोगों ने अपने पासवर्ड को डाल दिया है और पासवर्ड को डालने के बाद आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके फ़ोन स्क्रीन में आ जाएगा और यहाँ पे लिखा हुआ है account डीएक्टिवेटेड, मतलब कि आपका account जो सस्पेंड हो चुका है, आपका account डीएक्टिवेट हो चुका है। और आपने जो अपने account को परमानेंटली delete करने के लिए जो प्रोसेसेस किए थे वो सबको ले लिया गया है और अगले तीस दिन के अंदर अंदर आपके account को यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है आपके account को परमानेंटली delete कर दिया जाएगा। और आपको सभी स्टेप्स को बता ही दिया गया था कि अगर आप अगले तीस दिन के अंदर अंदर आप अपने account को लॉगिन कर लेंगे तो आपके account delete नहीं होगा, लेकिन अगर आप अपने account को लॉगिन नहीं करेंगे तो आपका account जो है परमानेंटली delete हो जाएगा।
सो फ्रेंड्स।
आप लोगों ने देखा कितना इजी वे से हम लोग ने अपने snapchat account को परमानेंटली delete कर दिया है। और अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन हो, अगर कोई भी डाउट हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। और आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है हमारे INSTAGRAM account की, आप चाहे तो हमें वहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। मैं वो आपकी अगर कोई भी प्रॉब्लम्स होगी तो मैं आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। सो होप ये वीडियो आप लोग को अच्छी लगी होगी फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लगी हो कहीं तो वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो आप तुरंत हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सो फ्रेंड्स, मिलेंगे आप सबसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।